हलो दोस्तों कैसे हो आप सभी I hope कि आप सभी बढ़िया होंगे आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आपके लैपटोप या डेक्सटोप के अंदर नए पार्टिशन है किए क्रियेट करेंगे और partition create करने के साथ साथ आपका जो C drive है वो पहले से format नहीं है जा विंडो आप लोग अपने PC के अंदर installation करते हो उस समय उसको format कैसे करोगे तो आज के इस वीडियो में हम लोग नए partition create करने के साथ साथ पुरा का पुरा drive है वो कैसे format करेंगे इस वीडियो के अंदर जानेंगे तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आपके जो laptop या desktop के अंदर कभी-कभी ऐसी इस्तति हो जाती है कि उसके अंदर बहुत सारा virus आ जाता है या फिर computer hang होने लगता है slow चलता है ऐ वेसे partition create के लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है तो आप उसे भी जाके देख सकते हो उसके अंदर आप without window बिना चेंज किये हुए भी बहुत ही simple और आसान तरीके से हो partition create कर सकते हो laptop या desktop के अंदर slow चलता है श्तति के अंदर आप लोग अपने laptop या desktop के अंदर window change करते हो तो window change करते समय है आपके hard drive को format कैसे करेंगे और format करने के साथ साथ नए जो partition है वो कैसे create करेंगे तो आज के इस वीडियो में हम लोग यही बात करने वाले हैं तो यह सब जाने के लिए वीडियो को अंत तक देखें हलो दोस्तों मैं सत्यपार सर्मा टेक्निकल दोस्त इंडिया के चैनल में आपको आफिर स्वागत करता हूं तो बिना time waste की वीडियो है वो शुरू करते हैं वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि सबसे पहले आपको एक ब्यूटेबल pen drive की जरूरत पढ़ेगी मतलब pen drive के अंदर आपके वीडियो किया हुआ होना चाहिए तो मेरे इस pen drive के अंदर window 10 है वो पहले से ही ब्यूटेबल किया हु लेकिन आप खुद है वो कर नहीं पाते हो इसलिए मार्केट में window change कराने के लिए जाते हो और वहां पर बहुत ही भारी रकम आपसे ले ली जाती है लेकिन आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं बहुत ही simple और easy तरीके से तो बिना time waste के हुए वीडियो आपको on करना है जैसे on करोगे तो f12 आए वह आपको प्रेज करना है यानि दबाना है जैसे आफ 12 दबाओगे नोना है वह आपके laptop में या desktop के अंदर वो शुरू हो जाएगा तो आप देख रहे हो कि आपके laptop या desktop में वो विंडो इस्टोलेशन हो रहा है उसके बाद आपक कुछ है वो देखने को मिलेगा तब आपको बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से यहाँ पर next करना है जैसे आप next करोगे उसके बाद आपको यहाँ से installation नाउट पे वो क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करोगे उसके बाद जो next step आने वाला है वो भी मैं आपको step by step बताने वाल इसके बाद आपको इसमें जो भी bit है वो select करना है या आप KMS में या STD के अंदर जिसमें भी installation करना चाहो उसमें कर लेना ठीक है उसके बाद आपको बहुत ही simple तरीके से next करना है जैसे आप next कर दो तब उसकी जो भी term condition है उसको आपको accept करना है और next कर देना है और ढखे यहाँ पर क्लिक नहीं करना है आपको यहाँ पर custom के अंदर आपको installation करना है और यहाँ पर क्लिक करना है तो यहां पर मैं नेक्स्ट कर देता हूं अब आप देख रहे होगे अब आपको दिखाई दे रहा होगा कि मेरे PC के अंदर एक ही वहां से फॉर्मेंट करके फॉर्मेंट कर देते हैं लेकिन डिलेट करना हूं पूरा पूरा जो ड्राइव है अब हम लोग क्या है नए पार्टिशन है वह इसके अंदर है वह क्रिएट करेंगे तब आपको दिखाई दे रहा है टोटल कितना जी भी है और अब यहां पर आप 40,000 MP कर देता हूं और यह नया पार्टिशन है वह बन चुका रहे हैं आप देख रहे होंगे थोड़ा सा लोडिंग हो रहा है जैसे लोडिंग कम्प्लीट हो जाती है उसके बाद में एक नया पार्टिशन हो क्रिएट हो जाएगा यह देखिए 38.6 GB का बन गया अब मैं यह आपे भी एक मैं और पार्टिशन क्रिएट करना चाहता हूं तो एक पार्टिशन और क्रिएट कर सकता हूं जैसे जो भी पार्टिशन है मुझे क्रिएट करना है मानलो अब तो एक पार्टिशन है वो और बन जाएगा इस तरीके से आपकी जो हार्डिक्स है कुछ इसाब से आप लोग पार्टिशन है क्रियेटर कर सकते हो और जैसे मानों कि मेरे फर्स्ट वाले में यहां पे प्राइमरी नाम आया हुआ है यहां विंडो उसके अंदर होगा तो यहा जुआ टर्टन करके रहांब लाग और यहां पर नेक्सट कर दोंगा तो दोस्तों काता आप आपको समझ में आ गया होगा कि नए पार्टिशन कैसे क्रिएट करते हैं और इस जैसे आप नेक्स करते हो उसके बाद है आपके उस अप्रृंट कृnant किया है जैसे मनलों इस यह पूर्मेंद के पीछे विंड़ो इसके अंतर है इस्टौलेशन किया हुआ मैं यहां पर नेक्स्ट पे क्लीक करूँगाρεί dónde तो अंदर तो ऊमेद करना हूं आपको वीडियो समझ में आ गया होगा यदि वीडियो आपके लिए helpful है आपको knowledge मिल रहा है तो एक like तो बनता है तो बने रही है दोस्तों टेकनिकल दोस्त इंडिया के साथ धन्यवाद तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो आपको वीडियो आपके लिए helpful है आपको knowledge मिल रहा है तो दोस्तों एक like तो बनता है आज के लिए इतना ही आप मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाई बाई दन्यवाद और हाँ दोस्तों यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को वो सब्सक्राइब हो जरूर करें दन्यवाद